Rose tree दो चार
दोस्तों, यहाँ पर कुछ तस्वीर दी गई हैं जिनमें कुछ ना कुछ काम हो रहा है। ध्यान से देखिए इन तस्वीरों को और देखिए क्या क्या इन तस्वीरों में कुछ एक जैसा है। हम्म, एक जैसी एक चीज़ तो मुझे दिखाई दे रही है और वो है कि हर तस्वीर में ही पानी है। तो आइए अब हम एक एक करके देखते हैं कि भला तस्वीर में हो क्या रहा है। सबसे पहले हम देखेंगे इस तस्वीर को, देखते हैं इसमें क्या हो रहा है। देखिए तो एक आदमी जो है वो पौधों को, घास को पानी डाल रहा है और वो किस चीज़ से पानी डाल रहा है? वो पानी डाल रहा है पाइप से, और पाइप से बहुत सारा पानी जो है वो पौधों में जा रहा है। लेकिन सोचिए दोस्तों, जब हम पाइप से पानी डालते हैं तो कितना सारा पानी जो है वो वेस्ट भी होता है, क्योंकि जितना पानी हमें डालना है उससे ज़्यादा ही पानी जो है वो पौधों में चला जाता है। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पौधों को पाइप से पानी देने में काफ़ी पानी बर्बाद हो रहा है। आइए अब अगली तस्वीर देखते हैं। अब हम देखेंगे इस तस्वीर को, तो देखते हैं इसमें क्या हो रहा है। इसमें एक लड़की जो है वो बर्तन मांज रही है और वो बर्तन मांज रही है, प्लेट्स धो रही है, और जब वो साबुन लगा रही है बर्तनों पर, उस टाइम पे नलका जो है वो खुला हुआ है। हर टाइम जब वो बर्तन धो रही है, पूरे टाइम जो नलका है वो खुला हुआ है और पानी उसमें से बह रहा है। तो सोचिए, जब पानी की ज़रूरत नहीं थी वो बहकर सिंक में जा रहा है। और यहाँ क्या हो रहा है, बर्तन धोते हुए नल हर वक्त खुला है, तो tap is open all the time. क्या आपने भी अपने आसपास ऐसा देखा है कि बर्तन मांजते हुए जो नलका है वो पूरे वक्त खुला रहे और जब पानी की ज़रूरत नहीं है तब भी वो पानी जो है वो बहकर सिंक में जा रहा है और वेस्ट हो रहा है। तो यहाँ पर भी जो पानी है वो बिना काम के वेस्ट हो रहा है, क्योंकि हम तो इस वक्त सिर्फ प्लेट पर साबुन लगा रहे हैं, लेकिन पानी जो है वो बह रहा है। अब देखते हैं इस तस्वीर में क्या हो रहा है। तो इस तस्वीर में देखिए, जो पानी है उसमें काफ़ी सारा कूड़ा जो है वो डाला हुआ है। ग्लास पड़ा है, जूता पड़ा है और बॉटल्स हैं, टायर है। तो लोगों ने सबने क्या कर रखा है, पानी में जो साफ़ पानी था उसमें कूड़ा डाल रखा है और एक तरफ से नाली का जो पानी है वो जो है वो उससे आकर मिल रहा है। तो साफ़ पानी में गंदा पानी और कूड़ा फेंका जा रहा है। तो यहाँ पर भी इस तस्वीर में क्या हो रहा है कि जो पानी है वो तो पूरा गंदा हो गया, साफ़ पानी जो था तो वो एक तरह से वेस्ट हो गया।
आइए अब अगली तस्वीर हम देखते हैं। ये तस्वीर जो है इसमें क्या हो रहा है? देखिए, एक बच्चा जो है वो ब्रश कर रहा है, अपने दांत जो है वो मंजन कर रहा है और यहाँ पे इस तस्वीर में कोई बहुत दुखी है। हम्म, देखिए तो कौन दुखी है। वो बच्चा उसे देखकर हैरान भी हो रहा है। देखिए जो ये बहता हुआ पानी है वो कितना सैड है। उसने तो सैड सा फेस बनाया हुआ है। वो बहुत दुखी है कि जब मेरा इस्तेमाल नहीं कर रहे अभी तो मुझे क्यों बहने दिया जा रहा है। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ जब ब्रश कर रहे हैं तो पूरा टाइम मंजन करते समय नल हर वक्त खुला है। पूरा टाइम जब पानी का यूज़ भी नहीं हो रहा, ब्रश करते हुए जब दांतों को ब्रश कर रहे हैं तब तो पानी यूज़ भी नहीं हो रहा, तो हम तब बंद कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर पानी जो है वो हर टाइम चल रहा है जबकि उसका कोई यूज़ नहीं है उस टाइम पर। आइए अब अगली तस्वीर देखते हैं, ये वाली। इसमें क्या हो रहा है? इसमें टूटे हुए पाइप से पानी बह रहा है। तो ये एक ब्रोकन पाइप है, एक टूटा हुआ पाइप है जिसमें से पानी जो है वो बूंद बूंद करके वेस्ट हो रहा है। याद है दोस्तों, हमने जाना था कि बूंद बूंद से ही पूरी बाल्टी भर जाती है। तो सोचिए बूंद बूंद करके जब पूरा दिन पानी इसमें से टपकता होगा तो कितना सारा पानी जो है वो वेस्ट होता होगा। तो जब पाइप वगैरह टूट जाते हैं या नलका जो है वो लीक हो रहा होता है तब भी बहुत पानी वेस्ट होता है, जैसे कि यहाँ हो रहा है। तो दोस्तों हमने इतनी सारी चीज़ें जानी, इतनी सारी तस्वीरें देखी जहाँ की पानी की बर्बादी हो रही थी, Waterwastage हो रही थी। सबसे पहले हमने देखा कि एक आदमी पाइप से पानी पानी दे रहा था पौधों को। क्या आपने भी अपने आसपास ऐसा देखा है कि लोग जो हैं या आप पौधों को पाइप से पानी दे रहे हो और उसमें आधे से ज़्यादा पानी जो है वो तो वेस्ट हो जाता है। दूसरी तस्वीर में हमने देखा था कि जो पानी है, साफ़ पानी, उसमें गंदा पानी और कूड़ा जो है वो फेंका जा रहा है। क्या आपने भी अपने आसपास देखा है कि कहीं पे जहाँ पानी इकट्ठा हो, जैसे तालाब, नदी वगैरह, उसमें लोग गंदा गंदगी फैला रहे हो? क्या आपने भी कभी ऐसा करा है? तो दोस्तों इस जगह पर भी जब साफ़ पानी में गंदगी फैलाई जाती है तो वो पानी जो है वो वेस्ट हो जाता है, पानी यूज़ करने लायक नहीं रहता। उसके बाद हमने देखी ये तस्वीर। इसमें एक लड़की जो है वो बर्तन मांज रही थी। क्या आपने भी अपने आसपास ऐसा देखा है कि जब हम बर्तन मांजते हैं तो जब हम साबुन लगा रहे होते हैं तो अक्सर हम नलका खुला छोड़ देते हैं, जबकि उस टाइम पे पानी का यूज़ नहीं होता। जबकि हम ऐसा कर सकते हैं कि हम एक कटोरी में या एक डिब्बे में पानी भर लें और उसके ज़रिए हम साबुन लगा लें, लेकिन हम नलका खुला छोड़ते हैं और वो पानी बहता रहता है और वेस्ट हो जाता है। क्या आपने भी ऐसा देखा है?
अगली तस्वीर में हमने देखा था कि एक बच्चा ब्रश कर रहा है और पानी जो है वो हर टाइम चल रहा है, जबकि ऐसा हो सकता था कि जब ब्रश कर रहा हो वो बच्चा तो नल जो है वो बंद किया जा सकता था और बाद में जब वो कुल्ला करता तो वो पानी फिर से चला सकता था, ऐसे पानी वेस्ट भी ना होता। उसके बाद हमने ये तस्वीर देखी जहाँ पे ये पाइप जो है वो टूटा हुआ था और उसमें से बूंद बूंद करके पानी गिर रहा था। लेकिन बूंद बूंद पानी से कितना पानी वेस्ट होता है ना, हमने जाना था कि बूंद बूंद पानी से पूरी बाल्टी भर जाती है। तो पूरा दिन जब बूंद बूंद करके किसी टूटी हुई चीज़ से पानी गिरता है तो कितना सारा पानी वेस्ट होता है। तो हम उन टूटी हुई चीज़ों को ठीक करा सकते हैं ताकि पानी वेस्ट ना हो। तो दोस्तों, आपने इनमें से कोई चीज़ अपने आसपास देखी है जहाँ पर पानी की जो है वो बर्बादी हो रही हो, या इसके अलावा कोई और जगह जहाँ पर आपने पानी जो है वो वेस्ट होते हुए देखा हो? ज़रूर सोचिएगा कि आपके आसपास कहाँ पानी वेस्ट हो रहा है और उसे कैसे रोका जा सकता है।